छठे चरण में नियुक्त BPSC टीआरई फ़र्स्ट और छठे चरण में नियुक्त जितने भी बीएड से नियुक्त शिक्षक थे, उन्हें Patna हाईकोर्ट ने अब अमान्य करार दिया है, यानी इन्हें अब कार्य मुक्त किया जा सकता है। इसके बाद तमाम छठे चरण में जो पदमुक्त किए गए हैं शिक्षक, वो काफी परेशान हैं, चिंतित हैं कि उन्हें क्या होगा। साथ ही साथ एनआईओएस से डीएलईडी करने वाले अभ्यर्थी जो छठे चरण में और BPSC टीआरई फ़र्स्ट में शामिल हो चुके हैं, उन्हें भी काफी घबराहट है कि जब बीएड वाले को निकाला जा सकता है तो क्या हमें भी बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है। इन्हीं तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है Patna हाईकोर्ट के वकील कुमार अंजनेय सानू जी। सानू जी, अगर बात की जाए तो बाईस हजार शिक्षकों को Patna हाईकोर्ट ने अयोग्य करार दिया है, डीएलईडी के अभ्यर्थी भी चिंतित हैं, क्या होगा आगे?
देखिए, ऐसा है कि बीएड करने वाले सारे शिक्षकों को अयोग्य करार नहीं दिया गया है। अयोग्य करार उन शिक्षकों को दिया गया है जो कि प्राथमिक स्कूल में है, उनके पास डीएलएड नहीं है बल्कि बीएड की डिग्री है। प्राथमिक स्कूल में शिक्षक बनने की बनने की जो अर्हता है, सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया है, Devesh Kumar versus state of Rajasthan. Devesh Kumar के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कहा है कि प्राइमरी स्कूल में शिक्षक बनने के लिए आपको डीएलएड की आवश्यकता है, ना कि बीएड की। डीएलएड कोर्स में ऐसा ऐसी ट्रेनिंग होती है जिसमें आप प्राइमरी स्कूल में एक बेहतर शिक्षक बन सकते हैं और बीएड जो बाद के क्लासेस के लिए बीएड आप कीजिए और शिक्षक बनिए। पहले क्या हुआ था कि 28 छः 2018 को एनसीटी ने एक नोटिफिकेशन निकाला। नोटिफिकेशन में कहा कि भाई जो बीएड धारक हैं वो भी प्राइमरी स्कूल में शिक्षक बन सकते हैं। अभ्यर्थियों की कोई गलती नहीं है, एनसीटी जो रूल बनाने वाली बॉडी है प्राइमरी स्कूल में शिक्षक बनने की अर्हता के विषय में, उस बॉडी ने कहा कि भाई बीएड वाले भी शामिल हो सकते हैं। उसी के आधार पर बीएड वाले शामिल हो गए, कई राज्यों में शिक्षक बन गए, पूरे देश भर में शिक्षक हैं, Bihar में, बंगाल में, हर जगह शिक्षक हैं जो बीएड डिग्री लेकर आ गए। अब सुप्रीम कोर्ट जजमेंट आया, सुप्रीम कोर्ट जजमेंट आया आपको ग्यारह अगस्त 2023 को। ग्यारह अगस्त 2023 को जजमेंट आने के बाद उस जजमेंट में कहीं नहीं लिखा था ऐसा कि जो पुराने शिक्षक नियुक्त हो गए उनको बाहर कर दीजिए, क्योंकि वो तो एनसीटी के नोटिफिकेशन की वजह से शिक्षक बने ना। वो एनसीटी ने उनको परमिशन दिया, उस समय कानून था कि बीएड वाले लोग प्राइमरी शिक्षक बन सकते हैं, तो वो शिक्षक बन गए। सुप्रीम कोर्ट ने उस पर कोई टिप्पणी नहीं की, उस पर कोई कोई छिटाकशी नहीं की, उसको कोई डिस्टर्ब नहीं किया उस स्टेटस को। को सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि भाई वो योग्यता नहीं रखते बीएड वाले शिक्षक बनने के लिए प्राइमरी स्कूल में, उनको डीएलएड की डिग्री आवश्यक होगी। कोई भी जजमेंट आता है या कोई भी कानून आता है उसका प्रभाव उस तिथि के बाद से ही होता है। तो यह ऐसा माना गया कि भाई जजमेंट का प्रभाव उस तिथि के बाद होगा। अब हुआ यूँ कि Bihar में Patna हाईकोर्ट ने एक मामले की सुनवाई की जिसमें कहा गया कि भाई बीएड अभ्यर्थी जो पहले से ही शामिल हो गए थे, शिक्षक बन चुके थे, उनको भी बाहर का रास्ता दिखा दिया जाए। चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने देवेश शर्मा के केस में कहा है कि बीएड की जगह डीएलएड डिग्री आवश्यक है प्राथमिक स्कूल में शिक्षक बनने के लिए, तो Patna हाई कोर्ट ने दोनों पक्षों की दलीलों को सुनने के बाद यह तय किया कि डीएलएड धारी डिग्री डीएलएड डिग्री वाले ही शिक्षक प्राइमरी स्कूल में पढ़ा सकते हैं और बीएड जिन्होंने किया है, जो अभी से मतलब शुरुआत से लेकर अभी तक शिक्षक बने हैं, सभी अयोग्य हैं। स्पष्ट रूप से कहा सभी अयोग्य हैं और उनको बाहर का रास्ता हाईकोर्ट के जजमेंट ने दिखा दिया है। ये बहुत बहुत मेरे ख्याल से थोड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। छात्र हितों के विपरीत मुझे लगता है यह जजमेंट। हालाँकि अदालत ने जजमेंट दिया है तो विचारोपरांत ही दिया है, लेकिन सरकार को इसके विरुद्ध सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए और इतने बड़ी संख्या में जो शिक्षक हैं जिनके साथ थोड़ी जारती हुई है, उन, उनके पक्ष में सरकार को आवाज़ उठानी चाहिए सुप्रीम कोर्ट में।
अगर बात की जाए तो बाईस हज़ार शिक्षकों को कार्य मुक्त किया जा रहा है, जिससे अगर बहुत सारे का परिवार अगर देखा जाए तो एक पर एक शिक्षक से जुड़े हुए पाँच से दस सदस्य हो सकते हैं, तो काफी पर, परिवार जो है प्रभावित होंगे इस फैसले के बाद से। काफी शिक्षक जो हैं वो लगातार संपर्क कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम लोग का तो परिवार ही समाप्त हो जाएगा, जिस प्रकार का जजमेंट आया हम लोग अब करें तो क्या करें, इनके लिए कोई उपाय है या नहीं?
देखिए, उनकी आर्थिक स्थिति या सामाजिक स्थिति तो जो है वो है, अपनी जगह है, लेकिन मुझे लगता है नियम संगत भी नहीं है ये कि जिसने शिक्षक के रूप में अपनी अपने कार्य को शुरू कर दिया है, जो कई वर्षों से व्यक्ति पढ़ा रहा हो विद्यालय में और एनसीटी के नियम की वजह से ही पढ़ा रहा हो, ऐसा नहीं है कि उसने अवैध बहाली हो गई थी उसकी, एनसीटी का जो नियम था उसके अनुरूप ही उसकी बहाली हुई थी। उस व्यक्ति को अचानक आप कहें कि आप निकल जाइए स्कूल से बाहर, आप अयोग्य हो गए, और उस व्यक्ति का उम्र भी आप देखिए, जो उम्र की सीमा है शिक्षक बनने के लिए वो पार कर चुका होगा अधिकांश केसेस में, वो व्यक्ति जाएगा कहाँ? मैं तो उसकी आर्थिक और सामाजिक स्थिति पर टिप्पणी भी नहीं कर रहा, मैं तो ये कह रहा हूँ कि वो नियम संगत बहाली हुई थी, उस बहाली को डिस्टर्ब करने का कोई औचित्य नहीं है।
ये थे हमारे साथ कुमार अंजनेय सानू, जिन्होंने सीधे तौर पे ये कहा कि बीएड जो डिग्री धारक हैं और जो वन टू फाइव में छठे चरण में नियुक्त हो चुके हैं, उन्हें अगर कार्य मुक्त किया जा रहा है ये न्याय संगत नहीं है, क्योंकि अगर बात की जाए तो आर्थिक दृष्टिकोण से भी देखा जाए, सामाजिक दृष्टिकोण से भी देखा जाए तो उन पे काफी प्रभाव पड़ने वाला है। उन साथ ही साथ इन्होंने सुझाव भी बताया है कि उनके लिए कि क्या करने होंगे जिससे शायद इनकी जो नौकरी चली गई है पटना हाईकोर्ट के आदेश के बाद, जजमेंट के बाद, वो कैसे बचा जा सकता है। इस तरह के तमाम अपडेट के लिए देखते रहे मीडिया दर्शन। धन्यवाद।